नमस्कार, वास्तु लिविंग में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत। मैं हूं विकास नांगिया।
मैं Pallavi Chhelavda.
दर्शकों, वास्तु लिविंग के प्रत्येक अंक में हम अपनी वास्तु और feng shui consultant Pallavi ji के साथ अलग-अलग दिलचस्प विषयों पर बातचीत किया करते हैं। आज हम अपने स्टूडियो से बाहर एक ऐसे कमरे में हैं जहां बहुत सारा Clutter पड़ा हुआ है और आप समझ सकते हैं कि हमारा आज का विषय है Clutter एंड Vastu. Pallavi ji, कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत।
शुक्रिया।
आ, क्यों ऐसा कहा जाता है कि Clutter जो है नुकसानदायक है और वास्तु उसको प्राथमिकता नहीं देता, क्यों कहते हैं ऐसा?
इसलिए कहते हैं कि जब कोई एक कमरा बंद होता है और जब आप अपना सांस लेते हो तो आप ऑक्सीजन लेते हो और कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हो। जो कमरे ज़्यादातर बंद रहते हैं, स्टोरेज की तरह होते हैं, वहाँ पे एयर का एक्सेस ज़्यादा नहीं होता। आप ये कह सकते हो कि एनर्जी का आना जाना वहाँ पे कम होता है। और जहाँ जहाँ आप प्रोडक्ट्स को रख देते हो, ज़मीन पे बिखर देते हो, अलग अलग जगह पे बड़े बड़े डब्बे, बहुत सारी चीज़ें को रख देते हो, तो वहाँ पे डेड एलिमेंट इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि नेचुरल फोर्सेस वहाँ पे एयर फ्लो ना होने की वजह से चीज़ें पॉजिटिव नहीं लगती है।
जी।
वहाँ पे पॉजिटिव वाइब्रेशन फील नहीं होता और सब कुछ हैवी लगना शुरू हो जाता है। तो जैसे बीम के नीचे बैठने से, बीम के सामने बैठने से हेल्थ इशू होते हैं, वैसे Clutter के बीच में जाकर रखने से या ऑफिस के किसी एरिया में या बिजनेस किसी लोकेशन पे कोई बहुत ज़्यादा हैवी Clutter करने से बिजनेस को परेशानी हो सकती है, ऑनर को परेशानी हो सकती है और बहुत तरह के अलग अलग बिजनेस में दिशाएं गलत होने की वजह से वहाँ पे Clutter इकट्ठा होने से दिशाओं के हिसाब से भी परेशानी हो सकती है। तो Clutter वास्तु उसको ठीक नहीं मानता, उसको नेगेटिव एलिमेंट की लोकेशन बताता है।
जी। जी। पल्लवी जी, और दर्शक भी इस बात को समझ सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं इस बात से। अब जिस कमरे में हम खड़े हैं, ये Clutter वाला कमरा हो सकता था बेसमेंट में हो, हो सकता था कि ऑफिस के कहीं ऊपर हो, किसी शोरूम की बैक साइड में हो, अलग-अलग जगह पे हो सकता है। आ, अब एक घर का जो एक्स्ट्रा सामान होता है या कमर्शियल हो या एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस का जो इस तरह का सामान हो, ज़्यादातर उसको किस जगह पे रखना चाहिए? और यदि अगर आप एक्स्ट्रा स्टोरेज एरिया भी हो तो मतलब एक आदमी कहता है कि एक नज़रिया ये होता है कि चलो घर की फालतू चीज़ है या ऑफिस की फालतू चीज़ है, उस जगह पे जाके रख दिया जाए। लेकिन फिर उसको अगर एक अगर बनाना चाहें तो ऐसी ऐसे कमरे को कहाँ होना चाहिए? बेसमेंट में होना चाहिए या किस जगह होना चाहिए?
जनरली Clutter दो तरह का होता है। एक कुछ ऐसी अनवांटेड चीज़ें होती है जिसमें कुछ तोड़फोड़ हो, आप सामान नहीं फेंकते हो, कोई पुराना मशीन हो, कुछ गेस्टेशन के साथ रिलेटेड लोगों के कुछ फाउंटेन मशीन हो या ऐसी चीज़ें हो जो एक्स्ट्रा हो सकती है या टूटी फूटी हो सकती है।
जी।
दूसरा Clutter ये होता है कि जब यहाँ के बिज़नेस के लोकेशन के हिसाब से हमें पुराने पाँच साल तक उसके रिकॉर्ड रखने पड़ते हैं, जो पेपर वर्क हम सेव करते हैं और संभालते हैं।
जी।
मेडिकल बिजनेस के साथ जुड़े हुए लोगों को और काफ़ी तरह के बिजनेस में ऐसा होता है कि वो लोग अपनी लोकेशन के ऊपर ही पुराना रिकॉर्ड हमेशा रखते रहते हैं।
वास्तु ये कहता है कि सर्टन दिशाओं में पेपर वर्क को आप बहुत ज़्यादा स्टोरेज करते हो और अगर वो दिशा गलत है तो आपको लीगल डिस्प्यूट हो सकते हैं, आपको आरएस की प्रॉब्लम्स हो सकती है, आपको उस जगह के अंदर पेपर वर्क की गलतियों की वजह से हो सकता है कि वही पेपर वर्क की वजह से कई बार कॉरपोरेशन बंद करने तक की नौबत आ सकती है।
जी।
तो पुराना रिकॉर्ड अगर हम गलत दिशा में स्टोर करते हैं तो उसकी इफ़ेक्ट उसी कंपनी को भुगतनी पड़ती है जिस कंपनी का पेपर वर्क आपने रखा हुआ हो।
जी।
दूसरा ये Clutter हो सकता है कि जैसे आपके पास कोई पुराना सामान पड़ा और आपने रख दिया और अगर आप उसको बाद में फ्यूचर में यूज़ करना चाहते हो, रेस्टोरेंट बिजनेस वाले लोग हो या कुछ ऐसा हो कि आदत ही नहीं है सामान को फेंकने की। मैं काफ़ी लोगों से काम करती हूँ, लोग कहते हैं कि मेरे हस्बैंड आदत से मजबूर है, वो कभी सामान को फेंकना ही नहीं चाहते, तो वो एक आदत बन जाती है कि
हम्म। आपने बात हस्बैंड की करी, लेकिन वाइफ्स का भी यही हाल होता है कि जो दिल के करीब चीज़ होती है, इमोशनल अटैचमेंट हो जाती है, वो आसानी से फेंकती नहीं है वो।
Clutter के बारे में वास्तुशास्त्र के कुछ नियम बताए गए हैं। सबसे पहली बात यह होती है कि कोई भी तरह की मूर्तियाँ, कोई भी तरह के फोटो फ्रेम, भगवान की मूर्ति, मंदिर या कोई भी खंडित चीज़, जिसको हम टूटा हुआ नहीं बोलेंगे लेकिन हम उसको खंडित बोलेंगे, जिसका कोई कॉर्नर ब्रेक हो लेकिन फिर भी वो पूरा दिखता हो, तो ऐसा कोई भी खंडित चीज़ घर में नहीं रखना चाहिए जिसको जोड़ के लिक्विड मिल्क से ग्लू करके उसको नहीं रखना चाहिए।
जी। जी।
उसी तरीके से कोई भी सामान जो आप बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करते हो और कभी-कभी करने वाले हो, किसी को देना चाहते हो बट they नहीं पाते हो अपने स्वभाव के हिसाब से, तो वैसी चीज़ों को नहीं रखना चाहिए। और वास्तु के हिसाब से कपड़े बिखरे घर में नहीं हो सकते, पुराने कपड़ों का आपको हमेशा बहुत ज़्यादा स्टॉक नहीं करना चाहिए। और पेपर, पेपर कभी भी ज़मीन में, बुक्स कभी भी ज़मीन के फ्लोर लेवल पे और यहाँ वहाँ बिखरी नहीं होनी चाहिए, जिसकी वजह से एजुकेशन में परेशानी हो सकती है, उस बिज़नेस और कंपनी में परेशानी हो सकती है। तो Clutter भी अपने आप में बहुत बड़ा vastu dosh खड़ा कर सकता है।
जी। दर्शकों, लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद हम Clutter विषय पर बातचीत जारी रखेंगे। जाइएगा नहीं, देखते रहिए वास्तु लिविंग।